पत्ना निग्रानी अन्विक्षन ग्यूरो की टीम ने राजधानी पत्ना में बिहार सरकार के पत्थ निर्मान विभाग के कार्रेपालक अभिहंता को घूस लेते हुए रंगे हाथ पकड़ लिया साधी निगरानी की टीम ने कारेपालक अभियंता के कैशियर को भी गरफ़तार किया है एक्जीक्यूटिव इंजीनियर को 14 लाग रुपे के साथ हिरासत में लिया गया जानकारी के नुसार रारेपालक अभियंता सुरेश प्रुसाद यादव किसी काम के लिए 14 लाक रुपे की घूस ले रहा था इस बात की जानकारी निगरानी विभाग को लग गई जुसके बाद टीम मौके पर पहुची और उसे रंगे हाथ गरफतार कर दिया वहीं उसके पास से अन्ने संपत्ती के कागजाद भी बरामात किये गए जानकारी के अनुसार एक्जीक्यूटिव इंजीनियर को गरफतार करने के बाद निगरानी की टीम शाष्ट्री नगर थाना शेत्र के पठेल नगर इस्तित आवास पर भी छापे मारी की साज इंप्राक्रम प्रोजेक्ट इंडिया लिमिटेट के कंट्रेक्टर अखलेश कुमार जसवाल का रोट का काज भीटा से बिकरम तक चल रहा है जिसके एग्रिमेंट के लिए काजपाला का भीएंता रोट कंस्ट्रक्शन सुरेश पसाज सिंग एबं ससी भुसंद कुमार कैसियार के द्वारा 28 लाग रुपिया का मांग किया गया जिसमें 14 लाग रुपिया देने के लिए इस्ताय हुआ आज 14 लाग रुपिया लेते हुए अपने अवास पठेल नगर से सुरेश पसाज सिंग काजपाला का भीएंता एवं ससी भुसंद कुमार कैसियर को पत्ना की निगरानी टीम के दोरा अगय हाथ कि अपतार किया गया अब तक क्या-क्या ब्रामाद हो अनके घर से अभी तो कबरों के अनुसार निगरानी के अधिकारी दोरा उसके घर को खंगाला गया बताया जाता है कि करीब दो करोड रुपे नगत मिलने की बात कही जा रही है साथ ही जेवरात और जमीन के कागजात मिले हैं प्राप्त सूचना के मुताबिक नोटों को गिनने के लिए मशीन मंगाई गई बैरहाल अब तो नोटों की गिनती के बाद ही पता चलेगा कि सुरेश प्रशाद यादव के घर में कितनी बेनामी संपत्ती हैं वहीं जब राजधानी पटना में ये हाल है तो आप अंदाज लगा सकते हैं कि पूरे बिहार में कितना ज्यादा घूस दे कर काम चलाया जाता हुगा सुजीत गुपता बिहार तक कर काम चलेट कि पुपता हुगा